जाता है। अपने आप में विद्यालय में कुछ खासियत है या नहीं है, हम तमाम चीज़ों का जानकारी लेने के लिए स्कूल पहुंचे हैं और यहाँ के सीनियर टीचर हैं मधुश्री सिंह। आप बताइए मैडम, आप गुरु नानक स्कूल के शिक्षक हैं, सीनियर शिक्षक हैं, गर्व होता है ऐसे विद्यालय में पढ़ाने से, क्या
सर, मैं बहुत ही गौरवान्वित महसूस करती हूँ कि मैं इस शिक्षा संस्थान में कार्यरत हूँ। मैं इंग्लिश टीचर हूँ तो थोड़ी हिंदी लड़खड़ा सकती है। I am very proud of myself that I am a part of Shri Guru Nanak school family.
क्या खासियत है विद्यालय के बारे में, ये जानना चाहेंगे।
सर, अगर हम देखें विद्यालय में तो खासियत ही खासियत है, हमको ढूंढना पड़ेगा कि क्या नहीं है। हम कोशिश कर रहे हैं कि बच्चों का हॉलिस्टिक डेवलपमेंट हो, साथ में टीचर्स का भी, और जो भी जितने भी लोग काम करते हैं, सिर्फ टीचर्स नहीं, हमारे जो और भी स्टाफ है, हर का साथ में, मतलब सबका साथ सबका विकास, ये नारा स्कूल के लिए भी सार्थक है।
अभी हम विद्यालय में दिखाने चाह रहे हैं किस तरह की बसेस की सुविधाएं हैं, क्या आधुनिक सुविधाएं हैं। हम बस में भी जाएंगे और पूछेंगे कि किस तरह की सुविधाएं हैं। अभी हम हमारे साथ और टीचर भी हैं, उनसे भी लेंगे जानकारी। ये बस है, ये कहाँ जाती है ड्राइवर साहब?
ये बरकाकाना घुटवा जाती है।
बरका खाना ये गुडवा जाती है बस। कितने बच्चे इसमें जाते हैं?
इसमें वही अभी तो फिलहाल 60-70 बच्चे आते हैं।
क्या नाम हुआ आपका?
महेश महतो।
महेश महतो जी। तुम किस क्लास में पढ़ते हो?
8C।
8C। क्या नाम हुआ?
Trisha Kumari.
कैसा लगता है इस विद्यालय में पढ़ने से?
बहुत अच्छा लगता है।
बहुत अच्छा, बहुत अच्छा है। आपका नाम क्या हुआ?
रेहान।
रेहान जी, ठीक। अभी तमाम सुविधाएं हैं, बसेस हैं, दूसरे बस में भी जाएंगे और वो बस कहाँ जाएगी, उसमें छात्र जो हैं वो कहाँ जाते हैं वो भी हम दिखाएंगे। और आप देखिए कि किस तरह से विद्यालय प्रांगण को सुसज्जित किया गया है। हमारा मकसद है कि यहाँ क्या खासियत है, आप ये खासियत भी देखिए। किताबी शिक्षा के साथ साथ बड़े थॉट भी लिखे जाते हैं और ये थॉट अपने आप में एक विशेषता को दर्शाता है। ये हमारे बच्चियां भी हैं, बच्चे भी हैं। आप लोग कहाँ जाते हो, कहाँ से आते हो?
76।
छत्तर मंडू से। कैसे जाते हो?
बस से।
बस से जाते हो। हम यहाँ एक बस और है, यहाँ जाएंगे और देखेंगे कि आपका क्या नाम हुआ?
उत्कर्ष किसान।
उत्कर्ष। कहाँ से आते हैं आप?
बाजार समिति से।
कैसे जाते हो? बस से।
हाँ।
ये देखिए यहाँ भी काफ़ी छात्र हैं, छात्राएं हैं और बस का सफ़र कर रहे हैं और पढ़ाई होने के बाद इन्हें बसों से गंतव्य तक पहुंचाने का कार्य किया जाता है। कैसा लगता है विद्यालय में पढ़ने से?
बहुत अच्छा लगता है।
क्या नाम हुआ?
निशु कुमारी।
निशित कुमार। अभी देखिए और भी बसेस हैं, तमाम बस हैं। छात्रों के संख्या के अनुपात में बस की भी सुविधा दी गई है। ये आपका क्या नाम हुआ?
आप क्या करते हैं?
रामजी को खलासी कंडक्टर।
खलासी करते हैं।
जी।
कैसा लगता है, बच्चे डिसिप्लिन में रहते हैं?
जी जी जी।
ठीक। तो ये बच्चे हैं, जो भी छात्र हैं वो डिसिप्लिन में रहते हैं और डिसिप्लिन मेंटेन भी करते हैं। हम एक और बस जाएंगे, उसके बाद हम कक्षा में प्रवेश करेंगे और कक्षा की हकीकत की जानकारी भी लेंगे। क्या नाम हुआ बाबू? हेलो, क्या नाम हुआ?
स्नेहा।
स्नेहा। कैसा लगता है विद्यालय में?
बहुत अच्छा लगता है।
बहुत अच्छा लगता। तो ये बस की बातें हमने किया। अब हम दूसरी विशेषता का भी अवलोकन करेंगे और आगे चलेंगे। मैडम, अब हम लोग किधर चलेंगे? जिधर से आइए सर, आइए।
आपको मैं स्कूल का लैबोरेटरी जो है वहाँ ले चलती हूँ।
हाँ, हम बार बार कहते हैं कि आधुनिक शिक्षा में विज्ञान के प्रयोग, प्रैक्टिकल की महत्ता होती है। और तमाम हम एक बार फिर दिखा रहे हैं अपने दर्शकों को कि विद्यालय किस तरह से सुसज्जित है और इसे व्यवस्थित करने का प्रयास किया गया है। जो सरकार गाइडलाइन है उसके तहत विद्यालय कार्य करता है या नहीं, उसका भी हम लोग अवलोकन कर रहे हैं और यह बता रहे हैं कि आखिर यह विद्यालय 40 सालों से संचालित किया जा रहा है और आज उच्चतम, जिसे कहते हैं बुलंदियों को छू रहा है। हम दिखाएंगे कंप्यूटर लैब। ये है कंप्यूटर लैब और आप देखिए कि एक साथ बड़ी संख्या में छात्र यहाँ पढ़ सकते हैं। हम एक छात्र भी है, हम जानकारी भी लेंगे। क्या नाम हुआ आपका?
रोहित कुमार।
रोहित जी, बताइए किस चीज़ की आप पढ़ाई कर रहे हैं?
अभी 12th।
12th science. ये कंप्यूटर लैब है, यहाँ क्या सुविधा रहती है?
सारी चीज़ की सुविधा है।
अभी हम कंप्यूटर लैब, कंप्यूटर के टीचर भी हैं क्या यहाँ? एक कंप्यूटर के टीचर भी हैं। आपका क्या नाम है मैडम?
मेरा नाम गुरप्रीत कौर है। हाँ।
ये सुसज्जित तरीके से सजाया गया है।
हाँ जी।
रामगढ़ में ऐसा बहुत ही कम विद्यालय है, कैसा लगता है?
हम लोग को देख के बहुत खुशी होता है कि हम लोग ने अभी वहाँ से लेकर यहाँ तक में बहुत सारे इम्प्रूवमेंट्स आए हैं। पहले कंप्यूटर्स का रूम जो था वो बहुत कम्पैक्ट था, इतने बड़े स्तर पे ये बनाया गया है।
तो ये इतना बड़ा सिस्टम है, इतना बड़ा सिस्टम है, एक साथ कितने बच्चे बैठ के पढ़ सकते हैं?
लगभग यहाँ पे 90 से 100 कंप्यूटर तक के स्पेस बनाए गए हैं ताकि आगे जाके
सर, आप इस सहयोग के रूप में भी यहाँ पर है ना?
नहीं, हम भी कंप्यूटर टीचर ही हैं।
कंप्यूटर टीचर है, क्या नाम हुआ?
संजय कुमार दुबे।
संजय जी। एक साथ 90-100 बच्चे बैठते हैं तो गर्व की बात हो जाती है।
हम लोग प्लानिंग किए हैं 90 का लेना।
90 का।
अभी कंप्यूटर और आने वाला है अभी यहाँ।
ठीक ठीक, ये था कंप्यूटर कोर्सेज, कंप्यूटर क्लासेस। हम समय अभाव के चलते थोड़ा सा तेज़ी में है और हम अपने चैनल के माध्यम से लोगों को ये दर्शा दिखाने का प्रयास कर रहे हैं। हम लाइब्रेरी भी आ रहे हैं और लाइब्रेरी दिखाएंगे कि किस तरह की पुस्तकें हैं, क्या है। आपका क्या नाम है? किस तरह की किताबें रखी गई है?
Here, for example, Hindi English novels and dictionaries and encyclopedias. यहाँ सर मोर देन 50।
यहाँ देखिए किताबें भी सुसज्जित है और एक साथ 50 से 60 बच्चे भी यहाँ बैठ के पढ़ सकते हैं स्कूली क्लास शिक्षा के अलावा। आपका क्या नाम हुआ?
सुखमीत।
क्या यहाँ खासियत है?
यहाँ ये है कि बच्चे आते हैं, उन लोगों को पढ़ते हैं, बुक से जो उनको ज़रूरत है पढ़ाई करते हैं। उसके बाद यही।
चलिए, ये बता रही थी कि बच्चे आते हैं यहाँ पढ़ते हैं और अपनी क्लास की किताबों के अलावा अन्य किताबें भी यहाँ पर है और जो पढ़ने के बाद छात्रों को फ़ायदा मिलता है। अभी ऊपर जाएंगे, यहाँ पर क्लासेस जो है, हालांकि छुट्टी का समय हो गया है और बहुत से छात्र छुट्टी के कारण घर निकल गए हैं, फिर भी देखिए यह स्टाफ रूम है
अंडर कंस्ट्रक्शन
और बाकी देखिए अंडर कंस्ट्रक्शन का वर्क चल रहा है।
ये सारा स्कूल अंडर कंस्ट्रक्शन है, न्यू ब्लॉक है
ये नया ब्लॉक बना है।
ये नया ब्लॉक बन रहा है, तो अभी भी it is under construction only. Okay, this was the new block and it is under construction right now.
Ji
Now we are in the older block. We are coming to the physics.
ji ji, अभी हम लोग पुराने ब्लॉक में हैं, न्यू ब्लॉक की बिल्डिंग बन रही है। अभी हम लोग आ रहे हैं फिजिक्स लैब। फिजिक्स लैब है और फिजिक्स लैब में टीचर हैं। आपका क्या नाम हुआ sir?
Sir, I am Subodh Kumar Upadhyay, PGT Physics and
ji.
Pankaj Srivastava, PGT physics.
यहाँ क्या क्या प्रैक्टिकल की सुविधा है सर?
प्रैक्टिकल की पूरी सुविधाएं हैं यहाँ पर।
चलिए, समय के अनुसार हमने देखा और आगे है केमिस्ट्री लैब भी है और हम केमिस्ट्री लैब में भी जाएंगे। और ये हमारे यहाँ लैब में शिक्षक भी मौजूद हैं, लाइब्रेरियन कहेंगे। सर कौन है आपके दिशा निर्देश में लैब चलता है?
हाँ सर, संजय मिश्रा।
आपका क्या नाम हुआ? संजय जी, यहाँ क्या क्या सिखाते हैं?
यहाँ हम लोग बच्चों को प्रैक्टिकल सिखाते हैं, titration, salt analysis, organic compound test और ग्लास रॉड बैंडिंग। और ये सर भी हैं केमिस्ट्री के।
सर आप केमिस्ट्री के शिक्षक हुए।
जी।
सर केमिस्ट्री में एक चीज़ कहा जाता है कि लड़कों को प्रैक्टिकल की विशेष महत्व रहती है, क्या कहेंगे?
बिल्कुल, अगर वो प्रैक्टिकल जानेंगे तभी वो समझ पाएंगे इसकी इम्पोर्टेंस को।
जी आपका नाम क्या हुआ?
ठीक है। मेरा नाम संजीव कुमार सिंह हुआ।
संजीव जी। ठीक, संजीव जी ने बताया प्रैक्टिकल का महत्व है और लोग प्रैक्टिकल करें। अभी हम लोग और दिशा निर्देश के अनुसार सीनियर शिक्षक के अनुसार हम लोग जा रहे हैं और आगे हम दिखाएंगे कि विद्यालय में
आते जाते समय बच्चे अगर पर नज़र पड़े तो बच्चा इसको पढ़ मतलब देख देख के जाते जाते।
ये भी आप देख सकते हैं कि कैसे हमारे पूर्व राष्ट्रपति समेत तमाम आंदोलनकारी कहें, साइंटिस्ट कहें, उनकी तस्वीर भी लगाई गई है। अभी हम लोग पुनः कंप्यूटर लैब के बगल से गुजर रहे हैं और
सर ये ओल्ड कंप्यूटर लैब,
ये that is old computer lab और ये बायोलॉजी लैब है। हम लोग बायोलॉजी लैब में जाएंगे और यहाँ देखेंगे कि किस तरह की सुविधाएं हैं बायोलॉजी लैब में। हमारे यहाँ पर लाइब्रेरियन भी कहें, लाइब्रेरियन कहें, शिक्षक हैं। सर आपका क्या नाम है, परिचय बताएंगे?
I am Krishna Kumar Rana ji, PGT biology.
Krishna Kumar Rana. Sir यहाँ क्या सिखाते हैं,
यहाँ बायोलॉजी में बच्चों को जितने भी प्रैक्टिकल क्लासेस होते हैं
किस क्लास से किस क्लास तक के बच्चे रहते हैं?
फ्रॉम 6 to 12।
छठा से 12वीं, छठे से 12वीं क्लास के बच्चे यहाँ प्रैक्टिकल करते हैं, जैसा कि शिक्षक ने बताया।
हमारा ये पूरा कैंपस वाईफाई है, पूरा कैंपस पूरा ऑडिटोरियम वाईफाई है और पूरा सीसीटीवी के सर्वेलेंस में है।
मैडम ये बताएंगे कि क्या है, किस तरह का कैंपस है यहाँ पर?
सर हमारा पूरा कैंपस वाईफाई है, आप किसी भी कोने में चले जाइए आपको वाईफाई की सुविधा मिलेगी।
देखिए ये स्मार्ट क्लास भी है यहाँ पर और smart classes
sir smart classes अभी हम लोग न्यू ब्लॉक में शिफ्ट कर रहे हैं।
न्यू ब्लॉक में शिफ्ट किए हैं और यहाँ भी पहले चलता था जैसा लिखा हुआ है और स्मार्ट क्लासेस चल रहे हैं। अभी ये भी
Students are right now, they are not here.
Ji ji ji,
Teachers are taking online classes.
ये शिक्षक हैं, ऑनलाइन क्लासेस ले रही हैं, थोड़ा हम जानकारी भी लेंगे। आप ये ऑनलाइन क्लासेस किया जा रहा है। आपका क्या नाम है मैडम?
मेरा नाम श्वेता है।
श्वेता जी, किस क्लास को क्या आप पढ़ा रही हो अभी?
क्लास 4A को पढ़ा रही हूँ।
क्लास 4A को पढ़ा रही है। क्या टॉपिक पढ़ा रही है?
अभी मैं पढ़ा रही हूँ फेस्टिवल के बारे में, बच्चों को बता रहे हैं कि नेशनल फेस्टिवल क्या होती है और फिर हार्वेस्ट फेस्टिवल क्या होती है, उसके बारे में।
यस यस, ये कोरोना गाइडलाइन में जो सरकार का गाइडलाइन है, छोटे बच्चे अभी स्कूल नहीं आ रहे हैं, उसके लिए विद्यालय के द्वारा ऑनलाइन क्लास की सुविधा दी गई है और ऑनलाइन कक्षाएं भी यहाँ संचालित की जा रही है। यानी ये कहा जाए कि सरकार का आदेश हो या ये भी देखिए, यहाँ भी ऑनलाइन क्लासेस चल रही है। और ये देखिए मैडम क्लासेस ले रहे हैं। किस क्लास का क्लासेस है मैडम?
Sir, class 3.
Class 3 का है।
Yes.
क्या सब्जेक्ट पढ़ा रही हैं आप?
Sir, it's moral science.
अच्छा,
Today we are doing relaxation.
आपका क्या नाम हुआ?
Bindu Kumari.
तो ये हुआ ऑनलाइन क्लासेस। हम एक बार फिर हमारे साथ विद्यालय के चेयरमैन भी हमारे साथ आ गए हैं और हम इनको दिखाएंगे कि चेयरमैन भी बड़ा कोऑपरेटिव है और किस तरह से ये बुलंदी जा रहा है विद्यालय। ये भी ऑनलाइन क्लास की ही बात कही जा रही है, ऑनलाइन क्लासेस हो रही है। कौन सी क्लास है ये?
क्लासेस नहीं हो रही है,
अच्छा, ये क्या क्या कंपटीशन हो रहा है, एग्जाम हो रहा है, प्रतियोगिता हो रही है।
कंपटीशन हो रहा है। कंपटीशन।
और अभी
Covid guidelines को फॉलो करते हुए everybody is scattered. We cannot find many people at one place. All are scattered.
जैसा कि हमने बार बार बताया, कोविड गाइडलाइन का पालन किया जा रहा है और एक जगह पर भीड़ एकत्रित नहीं है। हेलो, आपका क्या नाम हुआ मैडम?
मंजीत कौर।
मंजू जी, क्या अभी आप लोग कर रहे हैं?
हम रिजल्ट फॉर्म कर रहे हैं सर। रिजल्ट 8A का सर।
रिजल्ट फॉर्म कर रहे हैं। किस क्लास के? सर आपको
Monday is PTM class 8A।
ये रामगढ़ का एक चुनिंदा विद्यालय है, इसमें काम करने में कैसा लगता है?
बहुत अच्छा सर, यहाँ पे हमको एटलीस्ट 11 इयर्स हो गए हैं।
चलिए,
वो हमारी सबसे पुरानी टीचर है।
हाँ, एक हमारी पुरानी शिक्षिका है। आपका क्या नाम है मैडम?
सुष्मिता घोष।
अच्छा, आप कितने सालों से यहाँ से सेवा दे रही हैं?
36 साल।
वाह, 36 साल आपके हो गए, मैंने 4 साल विद्यालय आरंभ के बाद आपका आगमन हुआ यहाँ।
जी सर। हाँ,
एक बार आप क्या कहेंगे इसकी बुलंदी ऊंचाई हो जाए?
क्या कहेंगे, मेरे आशीर्वाद रहेगा कि स्कूल और आगे बढ़े। जब तक जो हम देख चुके थे उससे तो अब स्कूल काफ़ी हद तक पूरी ऊंचाई तक आगे बढ़ चुकी है।
आप कौन से विषय में सेवा देती हैं?
हम साइंस में हैं सर।
साइंस में। साइंस में कौन पार्ट?
जी सर, Bio part.
Bio.
जी सर,
अच्छा, ये बताइए कि आपको पहले और अभी में कुछ अंतर है?
बहुत अंतर है। जब हम थे गुरुद्वारा में तब स्कूल चलती थी, उसके बाद यहाँ हम आए स्कूल बिल्डिंग, तब तो कुछ भी नहीं था, बहुत छोटा बिल्डिंग था, एक तल्ला का भी हाफ पोर्शन था। तो अब सोचिए कहाँ तक पहुँच गए हैं डे बाय डे।
आज तो बिल्डिंग की कमी नहीं है, गुणवत्ता की भी कमी नहीं है,
जी सर।
और विद्यालय के छात्र भी अपने नाम निकाल रहे हैं, इसमें कोई कमी नहीं है। इसमें सबसे बड़ा उपलब्धि आपका भी है। अभी हम लोग दूसरे जगह भी जाएंगे और देखेंगे कि और क्या खासियत है, और उस खासियत को फिर हम लोग बाहर निकालेंगे, निखारने का प्रयास कर रहे हैं कि आखिर रामगढ़ ज़िले में ही इस विद्यालय को लोग क्यों चयन करते हैं। यहाँ एक एग्जामिनेशन सेल बनाया गया है और किस तरह से एग्जामिनेशन का कार्य यहाँ किया जाता है, पारदर्शिता रहती है या नहीं, हम जानना चाहेंगे। यहाँ कंट्रोलर कौन है? आप कंट्रोलर हैं। सर, आपके ऊपर बहुत जवाबदेही होती है, पारदर्शिता की बात होती है, बताएंगे।
ये एग्जाम सेल है जो कि एग्जाम डिपार्टमेंट स्कूल, किसी भी स्कूल का कोर होता है। यहाँ पे किसी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाता है और पूरी तरीके से ईमानदारी के साथ एग्ज़ाम कंडक्ट किया जाता है। और जो भी इम्प्रूवमेंट है, जो भी हम लोगों को गाइडलाइन मिलता है प्रिंसिपल सर के थ्रू, उसको हम लोग पूरा फॉलो करते हैं।
सर, आपका क्या नाम हुआ?
मेरा नाम हुआ कृष्ण कुमार नंदन।
बड़ी जवाबदेही है आपको, आपके ऊपर जवाबदेही को। हेलो सर, सर क्या कर रहे हैं आप?
मैं क्वेश्चन वेरीफाई कर रहा हूँ।
क्वेश्चन क्या नाम हुआ सर?
मेरा नाम वरुण कुमार ऑडी है।
वरुण कुमार जी। वरुण जी, एक अच्छा विद्यालय में अच्छा कार्य करने की बड़ा प्रेशर रहता है, यहाँ कैसा प्रेशर होता है?
यहाँ बहुत फ्रेंडली एनवायरनमेंट है, काम करने में मज़ा आता है।
इन्वायरमेंट मजा आता है। चलिए मैडम, आपको बार बार सर बता रहे हैं, हम ये जानना चाहेंगे आपका नाम क्या हुआ?
सर मेरा नाम ज्योति कुमारी है।
इसमें कितने लोग एग्जामिनेशन कंट्रोलिंग में रहते हैं?
जी सर, हम लोग 3 लोग हैं।
3 लोग हैं।
हाँ,
आप लोग कैसे कंट्रोल करते हैं?
हम लोगों को जो भी इंस्ट्रक्शंस प्रिंसिपल सर के थ्रू हमारे पास आता है, हम लोग उसको फॉलो अप करते हैं और जो भी इंस्ट्रक्शंस होता है उसको अच्छे तरीके से आगे उसको।
मान लिया जाए जिस किसी विद्यार्थी को कम मार्क्स आया और किसी को ज़्यादा आया, कम वाला अगर आरोप लगाता है कि आपने गलत किया, तब आप लोग क्या सोचते हैं?
जब कम वाला हमारे पास आरोप लगाएगा सर, तो हम अपने फुल प्रूफ वेरिफिकेशंस के साथ उसको प्रेजेंट करवाते हैं कि बेटा आपका कहाँ पे गलती है, आप देखो कहाँ से आपसे मिस्टेक हुई है।
हम लोग कॉपी रिकॉर्ड रखते हैं।
चलिए, ये उन्होंने कहा कि हम उन्हें संतुष्टि देने का पूरा प्रयास करते हैं। और एक थॉट हम दिखाएंगे, इसको हम दिखाना इसलिए भी चाह रहे थे कि किताबी नॉलेज से ही पूरे पूरे कार्य नहीं किए जा सकते हैं, उनके लिए एक्स्ट्रा सृजन की आवश्यकता होता है, एक्टिविटी की आवश्यकता होती है। हम लोग इधर
ऐसे क्योंकि अभी तो सब जा चुके हैं, कुछ है नहीं, तो हम लोग
कुछ अच्छा, हाँ, अभी देखेंगे हम लोग शिक्षकों के रहने बैठने की क्या खासियत है। ये भी क्लासेस है, एक क्लास,
अभी निकलेंगे यहाँ से, बस पे जाएंगे।
हाँ, तो ये आप बैठिए बैठिए। ये कौन सी कक्षा है? क्लास 8।
यस।
क्या नाम हुआ आपका?
बलजीत सिंह।
बलजीत जी। आप लोग बस से जाने के लिए बैठे हुए हैं, तो कैसे जाते हैं आप लोग?
पैदल जाते हैं।
पैदल जाते हैं। देखिए, सीमित साधन यहाँ भी और यहाँ भी प्रतिभा अनंत है। बच्चे पैदल विद्यालय आते हैं और पैदल घर जाते हैं। हम यहाँ दिखाएंगे स्टाफ रूम, विद्यालय के शिक्षकों के लिए बैठने की क्या सुविधाएं हैं और किस तरह ये सुविधा का आनंद लेते हैं। यहाँ के जो शिक्षक हैं हम इनसे जानकारी लेंगे कि ये स्टाफ रूम है, ये स्टाफ रूम है, किस तरह से आप यहाँ कार्य करते हैं।
मेरा नाम उमेश कुमार सिंह है। मैं इस विद्यालय में 33 सालों से काम कर रहा हूँ और मैं गेम एंड स्पोर्ट डिपार्टमेंट से जुड़े हुए हूँ। और
उमेश जी, आपका छात्र यहाँ पर पढ़ा था और यहीं से एक ऊंचाई वाला एग्जाम भी पास किया और भारत की सेवा को सेवा दे रहा है, कैसा महसूस होता है?
जी, मेरा आज जो मेरा बच्चा इसी विद्यालय से पढ़कर 12th किया और जो एनडीए क्वालिफाई करने के बाद आज डिफेंस में स्क्वाड्रन लीडर के रूप में काम कर रहा है, सुखोई 30 का पायलट है। और मैं बहुत गर्व करता हूँ, मैं अपने विद्यालय से और मेरा लगाव भी है और मैं 33 साल से इस विद्यालय में कार्यरत हूँ। यहाँ के मैनेजमेंट, स्कूल, सिख कम्युनिटी जो है सो काफ़ी लोगों के शिक्षक को बच्चों को जो लेटेस्ट है सो education देने का कोशिश कर रहा है।
ये है 40 साल विद्यालय, 33 ईयर, हम बार बार दिखा रहे हैं, 33, 34। आप कितने सालों से मैडम यहाँ?
जी, मेरा नाम सुमन सोनी है। मैं यहाँ पे 7 वर्षों से हूँ सर।
7 वर्ष। कैसा लगता है यहाँ?
यहाँ का एनवायरनमेंट बहुत अच्छा है, यहाँ की पढ़ाई बहुत अच्छी है।
प्रबंधन खूब दबाव डालता है क्या?
जी नहीं, प्रबंधन बहुत सहयोगात्मक।
चलिए, प्रबंधन सहयोगात्मक बात करता है, सहयोग की बात करता है और यही सहयोग से ही देश आगे बढ़ता है। और हम थोड़ा सा और जाएंगे, यहाँ की खासियत को अवलोकन करेंगे। ये पेयजल की भी बड़ी ही सुविधा है, वाटर पॉइंट है। और सर, ये किस तरह का पानी यहाँ लगाया गया है?
ये हमारा पूरा यहाँ पे ऊपर हमने प्लांट लगाया हुआ है, पूरा फ्रेश पानी आता है वो हमारे स्कूल।
मैडम, आप क्या कर रही हैं?
पेरेंट्स आज पीटीएम है, पेरेंट्स टीचर मीट। पेरेंट्स
आप पेरेंट्स हैं?
Yes sir.
आपके बच्चे किस क्लास में पढ़ते हैं?
7 में सर।
7 में। कैसा लगता है आपके बच्चे यहाँ पढ़ते हैं तो?
अच्छा लग रहा है।
अच्छा लगता है ना?
हाँ,
क्या खासियत है, आप यहीं क्यों भेजते हैं बच्चे को?
अच्छा, इसलिए भेज रहा हूँ।
अच्छा है, अच्छा को सभी कोई पसंद करते हैं और अच्छाई तो है ही। हम ये बताने का प्रयास कर रहे हैं कि अभिभावक भी बोल रहे हैं कि विद्यालय पेरेंट मीटिंग हो रहा है ना, इसमें भी ना, यहाँ भी पेरेंट्स मीटिंग हो रहा है और हम यहाँ के भी पेरेंट्स से ही जानेंगे। आपका क्या नाम हुआ मैडम?
बोलिए, आप पेरेंट्स हैं, आपके बच्चे किस क्लास में पढ़ते हैं?
जी। 7A।
7A। कैसा लगता है यहाँ?
बहुत अच्छा ऑनलाइन क्लास चल रही थी और अब तो स्कूल भी चालू हो गई तो बहुत अच्छा लग रहा है।
चलिए, आप लोग पेरेंट्स हैं क्या? किस क्लास में आपका बच्चा पढ़ता है?
7A।
आपका क्या नाम हुआ?
Vidyapati Jha.
Vidyapati ji, कैसा लगता है?
अभी तो ठीक ठाक है, अभी तो जो है सो ऑनलाइन जो है सो क्लास शुरू हो रहा है।
जी जी जी,
अभी तो ऑफलाइन में चल रहा था तो।
ठीक है। ये थे विद्यापति जी और इन्होंने क्लासेस के बारे में बताया। और तो उधर
सर यहाँ पे ये सेम क्लासेस ही हैं, अब तो खाली मिलेंगे।
हाँ चले जी सर, चला जाए।
अब न्यू बिल्डिंग और पार्क।
अभी हम लोग आगे जाएंगे, पार्क भी देखेंगे।
ये भी पेरेंट्स है।
और ये भी पेरेंट्स हैं और इन्हें भी सम्मानित किया गया है, यहाँ विद्यालय में आए हैं। कैसा लगता है गुरु नानक विद्यालय?
बहुत बढ़िया।
बहुत बढ़िया।
हाँ।
आपको किस चीज़ के लिए सम्मान किया गया है यहाँ पर? चलिए, ये बता नहीं रहे हैं, लेकिन सम्मान सम्मान ही होता है और इनको सम्मानित किया गया है। अभी एक बात और है कि मैं बार बार बोलता हूँ, डिसिप्लिन, एक डिसिप्लिन भी मायने रखता है। विद्यालय में डिसिप्लिन है, हालांकि छुट्टी का समय कहा जा रहा है। और ये देखिए, यहाँ पर गार्डनिंग का व्यवस्था है। स्वस्थ तन में ये ऑडिटोरियम है।
ऑडिटोरियम है इधर और यहाँ गार्डन है।
हम यहाँ पर एक बार बताना चाहेंगे, ये श्री गुरु गोविंद सिंह ऑडिटोरियम है। यह ऐसा ऑडिटोरियम बनाया गया है जो रामगढ़ जिला प्रशासन अपने हर एक कार्यों के लिए इसका उपयोग करता है। माना जाए तो पूर्व डीसी राजेश्वरी बी के कार्यकाल से इसका उपयोग किया जाता है और जिला प्रशासन के हर एक कार्यों का विशेष योगदान रहता है। अभी हम ये रोज़ गार्डन है और मैं बार बार बताता हूँ कि गार्डनिंग भी बहुत ज़रूरी है।
ये रोज गार्डन है हमारा, अब स्टार्ट होगा रोज का
बच्चे इसे ये सीखते हैं कि कौन सा पौधा है, कौन से पौधे में कौन से फल लगते हैं और क्या फूल होते हैं, इनकी प्रजातियों को वो जानते हैं। और गार्डनिंग के बगल में ही अगर खेल कूद की व्यवस्था कर दिया जाए।
सीजन। रूबरू हो जाते, they know about the history of the school, then they come and enjoy the surroundings in the park as well.
यहाँ किस क्लास तक के बच्चे पार्क में आते हैं?
So almost all the classes from 1 to 12.
1 to 12 तक के बच्चों के लिए यहाँ सुविधा दिया गया है।
Mostly smaller children, they come and enjoy during the later period and early in the morning
हाँ, और तो यहाँ पर Mostly छोटे बच्चों को दिया जाता है।
from the seniors.
देखिए, औषधीय पौधा भी यहाँ लगाया गया है, औषधीय पौधा है, ये भी तुलसी का पौधा है। अपने different type के पौधों को यहाँ लगाया गया है और उसमें पार्क भी व्यवस्थित किया गया है।
All different types of plants are over here.
अभी हम और आगे देखेंगे, विशेषता की ओर जाएंगे, खासियत की ओर जाएंगे।
ये क्या अपने आप में खासियत रखता है। लेकिन इससे पहले हम साफ सफाई भी दिखा रहे हैं कि विद्यालय में किस तरह का साफ सफाई किया जाता है।
साफ सफाई।
और ये भी देखिए अलग शौचालय की व्यवस्था है, वाटर की ये जनरेटर है और यहाँ कूप का व्यवस्था है और 24 आवर्स पानी की सप्लाई दिया जाता है।
वाटर पॉइंट जनरेटर है हमारा, 24 आवर्स इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई।
ये महेंद्र सिंह जौली ने अपने पिता स्वर्गीय गुरदीत सिंह की याद में 1986 ईस्वी में बनाया था। अब हम यहाँ के चेयरमैन से जानकारी लेंगे कि आप बताएं सर, क्या लगता है ये 40 साल पुराना विद्यालय, छोटे कमरे से स्टार्टिंग करने वाला विद्यालय आज पूरे रामगढ़ में नाम कमा रहा है, उसका आप चेयरमैन हैं, कैसा लगता है?
ये <clears throat> मेरे लिए बड़े सौभाग्य की बात है। मैं बता दूं आपको, जो 5 फाउंडर मेंबर थे इस गुरु नानक पब्लिक स्कूल के, जिन्होंने अपना पूरा जी जान लगा दिया, उसमें मेरे पूज्य पिताजी स्वर्गीय बलजीत सिंह सैनी भी जी थे। और जिस समय ये चल रहा था, विद्यालय की नींव रखा रही थी, मैं उसमें बहुत छोटा था, तो मैं यहाँ आके देखता रहता था किस तरह पांचों आदमी ने, पांचों हमारे पूर्वजों ने, ज्ञानी राम सिंह जी सब ने जिस तरह यहाँ पे अपना योगदान दिया, ये काफ़ी हमारे लिए गौरव की बात है। और उस मुझे अपने आप ये अच्छा महसूस हो रहा है कि मेरे प्रधान सरदार रविंदर सिंह गांधी ने मुझे आज चेयरमैन बनाया स्कूल का। और मैं स्कूल को आज ऊपर, मैं ये नहीं बोल सकता कि मैं ज़्यादा ऊपर ले गया हूँ, पर कोशिश यही कि बहुत ऊपर लेके गया हूँ, स्पोर्ट्स के मामले में भी, पढ़ाई के मामले में भी, हर चीज़ के मामले में। आज हमारे स्कूल में बच्चे एडमिशन लेने के लिए पेरेंट्स एक दूसरे की पैरवी करते हैं कि हमारे गुरु नानक स्कूल में मेरा एडमिशन हो जाए। यही मेरी सबसे बड़ी उपलब्धि है। और हमने हर जगह पेरेंट्स को बुलाया है, पेरेंट्स से सलाह ली है। बिना पेरेंट्स के और बिना किसी के, हम टीचर्स के हम कोई काम नहीं करते। इसलिए हम आज इस बुलंदी में हैं। और हम आशा करते हैं यदि आप लोगों का सहयोग मिलता रहा तो हम रामगढ़ में इंजीनियरिंग की पढ़ाई की भी हम पूरी यहाँ पे ट्यूशन देंगे और हर बच्चों को वो फैसिलिटी देंगे जो बच्चे याद करेंगे रामगढ़ में गुरु नानक पब्लिक स्कूल है।
ये विद्यालय स्टार्टिंग में छोटे बच्चों से हुआ था और आज आप इंजीनियरिंग की बात कर रहे हैं तो अपने आप में एक बहुत बड़ा बूस्टअप है, क्या कहेंगे?
सर, मैंने आपको कहा ना, ये गुरु नानक गुरुद्वारे में शुरू हुआ था, तीन कमरे में। उस समय बहुत लोगों ने दिया योगदान। उस समय फिर ये हमारे सिख समाज में इतनी उत्साह थी कि हमें अच्छा स्कूल खोलें। उस समय सरदार कुलतार सिंह नंदा प्रधान थे, उन्होंने बहुत ही स्वर्गीय कुलतार सिंह नंदा जी, उन्होंने बहुत ही योगदान दिया। और उस समय उन्होंने जब अपनी टीम बनाई, स्कूल कमेटी बनाई, हमारे पिताजी 20-25 साल के यहाँ सेक्रेटरी रह चुके हैं गुरुद्वारे में, गुरु आनंद जी भी सेक्रेटरी रह चुके हैं, उन्होंने बहुत ही योगदान दिया। और आज जो इस मुकाम में है, मैं अपने आप को बहुत ही गौरव महसूस करता हूँ कि मैं स्कूल का चेयरमैन हूँ। 1800 का भविष्य, बच्चों का भविष्य मेरे हाथ में है। इसलिए मैं बहुत सोच समझ के कदम चलता हूँ और ये चाहता हूँ कि बच्चे अपने हर मुकाम को वो प्रगति करें।
सर यहाँ नर्सरी प्री नर्सरी के भी बच्चे हैं क्या, छोटे बच्चे?
नहीं, अभी हम लोग शुरू कर रहे हैं। जिस तरह कोविड में प्री नर्सरी स्कूल बंद हो गए, तो हमारे प्रिंसिपल सर ने हमें सजेशन दिया कि आप सर कोविड का प्री नर्सरी स्कूल भी चालू करें, और हम प्री नर्सरी स्कूल चालू कर रहे हैं। हमने नई बिल्डिंग बनाई, उसमें पूरा अरेंजमेंट कर रहे हैं सर।
तो सर एक बार बताएंगे पिताजी का क्या नाम बताया आपने?
मेरे पिताजी ने स्वर्गीय बलजीत सिंह सैनी।
बलजीत सिंह सैनी का जो सपना था आरंभ करने वाले विद्यालय को आज उनके पुत्र एक आज चेयरमैन के रूप में भूमिका निभा रहे हैं। और हम यह दिखाने का प्रयास कर रहे हैं कि ये आधुनिक जो कैंपस बनाया गया है उस कैंपस में जा रहे हैं। और देखिए जो कहा जा रहा था सीसीटीवी कैमरा भी यहाँ लगाया गया है। ऑनलाइन मॉनिटरिंग कैसे किया जाता है यहाँ से ये कैमरे की नज़र से इसे किया जाता है। और आज छुट्टी हो गई है इसलिए हम लोग अंदर जा नहीं पा रहे हैं। और
अभी जूनियर क्लासेस में भी
अभी
क्लास के बच्चे अभी ऑनलाइन पढ़ाई करते हैं।
जी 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 ये चेयरमैन साहब ने बताया कि ये क्लासेस अभी बंद हैं, जूनियर क्लासेस के हैं। और अभी हम ऊपर जाएंगे और यहाँ देखेंगे कि ये जूनियर विंग्स के लिए ये भवन बनाया गया है और हम जानेंगे कि यहाँ क्या सुविधा दी जाती है, इस जगह पर किस तरह की सुविधाएं हैं। और एक बार हम यहाँ दिखाएंगे कि क्या क्या सुविधाएं हैं और किस तरह की छोटे बच्चों को
ये पूरा एरिया बच्चों का एक्टिविटी एरिया है। अभी यहाँ पर विजिलेंस अवेयरनेस वीक मनाया गया।
खेल कूद के माध्यम से हम किस तरह बच्चों को सिखाते हैं और हम उनसे जानेंगे कि क्या यहाँ सुविधाएं हैं। एक बात ज़रूर जानें कि डिसिप्लिन बहुत बड़ा चीज़ होता है, डिसिप्लिन में सभी कोई का विकास भी होता है।
यस सर, बिल्कुल।
आप बताइए कि यहाँ क्या सुविधाएं हैं
यहाँ सबसे पहले टीचर्स लोग अपने काम के लिए अवेयर रहती हैं और छोटे बच्चों के लिए 30 बच्चों पे दो दो टीचर्स दिया गया है, जो एक पढ़ाने के क्रम में रहते हैं और दूसरे बच्चों की एक्टिविटी पे ध्यान देते हैं कि बच्चे कहीं और उनको सबसे पहले डिसिप्लिन ही सिखाया जाता है कि कैसे आपको खाना है, कैसे आपको पढ़ाई करनी है, कैसे बैठनी है।
टीचरों के लिए नहीं, यहाँ छोटे बच्चों के लिए क्या सुविधाएं हैं? आपका क्या नाम हुआ?
मेरा नाम पूनम वर्मा है।
पूनम जी, आप क्यों जल्दी से यहाँ आने के लिए कतरा रही थी, नहीं आ रही थी, क्या बात था?
नहीं, एक्चुअली मुझे लगा नहीं कि आप मुझे बुला रहे हैं, मैं नहीं समझ पाई थी।
चलिए ठीक। आपका क्या नाम हुआ?
सुलेखा सिन्हा।
सुलेखा जी, आप क्या सिखाते हैं बच्चों को?
मैं संस्कृत पढ़ाती हूँ। संस्कृत के साथ साथ उन्हें सदाचार और व्यवहार का भी ज्ञान देने का प्रयास।
चलिए, सदाचार और व्यवहार के भी ज्ञान की बात करते हैं। सीखना तो है ही, लेकिन सदाचार का भी नॉलेज लेना होगा। ये देखिए, ये थॉट देखिए छोटे बच्चों के लिए क्या है, इसको हम, हाँ, ये क्या आज का इंडिपेंडेंट इंडिया के लेकर के स्वतंत्र भारत, सत्यनिष्ठा से आत्मनिर्भरता।
ये जो सप्ताह है सरदार वल्लभ भाई पटेल के नाम से, we celebrate it as a vigilance awareness week.
और
So today vigilance awareness week was celebrated in our school. So that's why the program was held over here. You can see the posters.
ये 26 अक्टूबर से 1 नवंबर तक जो चलाया जा रहा था, ये कार्यक्रम स्कूल द्वारा एक्स्ट्रा एक्टिविटी में रखा जाता है। और अब हम यहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन हॉल की ओर जाएंगे, जहाँ से पूरे विद्यालय के कार्य को किस तरह से संभाला जाता है उसको हम लोग देखेंगे और उसके बाद ही हम लोग यहाँ से कार्यक्रम का समापन भी करेंगे। अभी हमारे साथ सीनियर टीचर चल रही हैं और वो हमें तमाम सुविधाओं का मुआयना करा रही हैं और वो बता रही हैं कि कैसे ये एडमिनिस्ट्रेशन की बिल्डिंग में कार्य किया जाता है। यहाँ पर देखिए ड्रिंकिंग वाटर की फैसिलिटी है। आप कौन हैं यहाँ पर, क्या किस लिए आए हैं?
फीस भरने के लिए।
आपके बच्चे यहाँ हैं।
हाँ।
क्या नाम हुआ बेटा?
किशन सिंह।
किशन सिंह। ये यहाँ बच्चे के लिए और उनके गार्जियनों के लिए भी यहाँ बैठने की व्यवस्था है और ये फीस की सुविधा है, काउंटर है फीस का। अभी हम लोग चलेंगे अंदर। ये एडमिशन प्रोहिबिटेड कंप्यूटर रूम है, ये कंप्यूटर रूम भी है, यहाँ से मॉनिटरिंग फीस रूम का किया जाता है। और अभी ये हम अंदर जा रहे हैं जहाँ चेयरमैन हैं और यहाँ पर कमेटी के लोग हैं और ये स्कूल के सारे कार्यकलापों पर, गतिविधियों पर इनका ध्यान रहता है। अगर ये ध्यान ना दे तो स्कूल का जो सपना है वह पूरा नहीं हो पाएगा। और हम अब बाहर की ओर जा रहे हैं और आगे के कमरे का अवलोकन करेंगे। ये सब फाउंडर मेंबर हैं, एस निहाल सिंह सैनी, स्वर्गीय सरदार बलदेव सिंह, स्वर्गीय बलजीत सिंह सैनी और लेट एस लाल सिंह।
ये उनकी स्मृति के लिए तस्वीर लगाया गया है। और अब हम अंतिम पायदान पर पहुंच रहे हैं। मैडम, यह तो पूरे वेल वाईफाई से जुड़ा हुआ विद्यालय है और पूरी मॉनिटरिंग होती है। अब आप क्या कहेंगे?
Sir, I will not say anything. If you have found any loopholes, you can tell and you can suggest us, because from my point of view, we are still progressing, and I think everybody has this chance to progress. Everybody is a partner in this progress. If you have found any loopholes, you can tell, suggest us. We will definitely work for that.
तो ये हमारे सीनियर शिक्षिका हैं और उन्होंने बताया कि हमारे ओर से सारी सुविधाएं दी गई हैं और वो सुविधा को पूरा किया जा रहा है। ये रामगढ़ ज़िले का गुरु नानक पब्लिक स्कूल है, जो गुरु नानक के जो सपना थे अंतिम व्यक्ति तक शिक्षा और उनके बुनियादी सुविधा को कैसे विकसित किया जाए, उसको लेकर के यह विद्यालय कितना कारगर है वह तो दिख रहा है। लेकिन हम एक बार अपने दर्शकों से भी आग्रह और निवेदन करेंगे कि एक बार ज़रूर हमारे राष्ट्र समर्पण चैनल को देखें और शेयर करें, ताकि हमारा भी मनोबल बढ़े, क्योंकि हम हमेशा सत्य की अनवरत कर रहे हैं और लगातार रामगढ़ की जो सुविधाएं हैं, जो अच्छाइयाँ हैं, उसको हम दिखा रहे हैं और जो कमियां हैं उसको भी हम दिखाते हैं। लेकिन क्या खासियत है उसके बारे में लोग जानें, रामगढ़ ही नहीं बल्कि इसे राष्ट्रीय स्तर तक का लोग जाने क्यों गुरु नानक स्कूल को पसंद किया जाता है। अंत में मैं ये ज़रूर बताऊंगा, 40 साल पहले आरंभ किया गया विद्यालय आज रामगढ़ का एक चुनिंदा विद्यालय कैसे बना, इसके लिए कोई ड्रीम है, कोई सपना है और किन्हीं पूर्व के काल में सपना देखा था, वह सपना पर कितना कारगर हो रहा है। अब देखते हैं आगे क्या होता है। राष्ट्र समर्पण के लिए जयंत कुमार, रामगढ़।